व्यादा मरम दो आत्मावादा मिलन है, दिलादा अनुष्ठान है, प्रेम, सहानुभूती, कोमलता, पवित्तर पावनावादा विकास है, पंडित श्री रामशर्मा चारे, पुस्तक दा नाम व्योहता जीवन दा स्वर्ग, पुस्तक दी जानकारी, आज दे जादातर नोज संबंद तो ओना दा मूँ मोड लेन दा कारण की है, इस दा कारण ए है कि आज व्याद नू सिरफ एक शरीरिक अते समाजिक बंदन ही समझे जान्दा है, व्या स्वर्गी अनंद दा माध्यम वी हो सक्दा है, इस दा ता किसे नू अंदाजा भी नहीं, और जा मर्द किसे द वी कले रहना उचित नहीं है, दोनना नू एक दुज्जे दे सहयोग दी जरूरत है, दोनना पक्खा विच ना ता कोई कमजोर है, ना ही कोई ताकतवर, फिर वी ओ एक दुज्जे ते बिना अदूरे हन, सफल व्योहता जीवन दे पेद, आपने साथी दियां इक्छामा, क चलन दी कोशिश करनी चाहिदी है, एक दुज्जे सामने हमेशा सिर चुका उन लई, हमेशा त्यार रहना चाहिदा है, छोटी छोटी यां गल्ला ते होन वाले मतपेद, गलत फ्यामी या ते चगड़या तो सावधान रहना चाहिदा है, नीनू पती दी देख बाल, मा वा सिला होना, पती नू वारवार अपने मू तो पतनी दे गुतनी दे गुना नू ब्यान करना चाहिदा है, उस दे चंगे कमाते परसन होना चाहिदा है, उस दे प्रती प्रेम दर्सावना चाहिदा है, क्योंकि औरत अपने पती दे मुहों ए सब कुछ सुनना पसंद कर दी है इक दुझे दियां कम जोरियां अते गल्टियानू सब दे सामने प्रगट नहीं करना चाहिदा है। बिना छल कपड तो दिल खोल के इक दुझे दियां चंग्याईयां दी प्रशंसा करनी चाहिदी है। आत्मक तत्ता दे मिलाब तो विशव बन्दा है उसे तरह ही औरत अते पुरुष दे मिलाब तो मनुख बन्दा है। पती दा प्रेम ओही पासक दिया हन जो उसे दे दोशा जा विशेश तावानू हास के टाल दिया हन। पती पत्नी दे जीवन शेहन शीलता दा मूल बहुत दोडन अते उनना दा पूरा सिधकार करन ता कोई व्या असफल नहीं हो सकता। मनुविज्ञानक दा ए अटल सिध्धान्त है कि बिना चमगी सला, सिख्यामा, योजनामा, अलोचनामा नू दुझ्या व्यक्ति पसंद नहीं करता। पामे ओ किन्नी ही शेष्ट क्यों ना हो पुस्तक दे कुछ बिन्दू व्यादी उप्योगिता, मनुविज्ञानक कारण, इकल्ले पंतो विमारियां, व्योहता जीवन दी सफलता, व्यादी असफलता दे कारण, ग्रेस्त जीवन नू सुखी बनाओंदे सुनहरे सूत्र, व्योहता जीवन दा सच्चा प्यार।